नमस्ते, आज हम धर्म की बात करने वाले हैं। धर्म एक बेहद कॉन्फ्लिक्टिंग चीज़ है। धर्म पे फसाद हो जाते हैं, दंगे हो जाते हैं, वोट बढ़ जाते हैं, देश बढ़ जाता है। लेकिन फिर भी धर्म को समझना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि धर्म का मतलब होता है बहुत जो बेसिक चीज़ है, जो फंडामेंटल चीज़ है। तो धर्म का मतलब वो है जिस पे धरा हुआ है कि हमारा फाउंडेशन क्या है, बेसिस क्या है। और मेरे ख्याल से बेसिस फाउंडेशन को समझे बगैर ज़िंदगी जीना, सही तरीके से जीना मुश्किल है, तो हमें समझना ज़रूरी है। और धर्म कई स्तर का धर्म होता है और हमें ये देखना होगा कि हम किस स्तर के धर्म में कितने इन्वॉल्व हैं, और हम जितना बेसिक में जाएंगे, जितना मूल में जाएंगे, मेरे ख्याल से उतनी चीज़ें आसान होंगी, उतनी चीज़ें आनंदमय होंगी। तो, तो शुरुआत करते हैं शुरुआत से भी थोड़ा पहले से, और इसके लिए मैं किसी दूसरे की लाइनों का सहारा लेना चाहूँगा। एक किसी, किसी गाने में आया है कि जब कुछ नहीं भी नहीं था, फाया गुम फाया गुम फाया गुम। तो जब कुछ नहीं भी नहीं, I mean so what what is the lyrics saying that even when nothing wasn't there. तो जब कुछ नहीं भी नहीं था, इवन नथिंग वाजंट देयर, शुरुआत वहाँ से हुई है। When there even nothing wasn't there and then came the nothing. और नथिंग का मतलब होता है स्पेस, क्योंकि स्पेस में कोई चीज़ें नहीं होती हैं। तो आ, जो एक नथिंगनेस है वो बहुत इम्पॉर्टेंट, बहुत फाउंडेशन वाली चीज़ है। हालांकि उस लाइन में तो नथिंगनेस से भी पहले की बातों को कहा गया है कि जब कुछ नहीं भी नहीं था। आ, वो शायद मेरे लिए थोड़ा समझना मुश्किल है, पर मैं नथिंगनेस से शुरुआत करता हूँ। तो नथिंगनेस का मतलब होता है स्पेस, और उसके बाद आ, उसके बाद क्रिएट हुई एनर्जी, बिग बैंग बोलें या कुछ भी बोलें। और एनर्जी का मतलब होता है मूवमेंट, एनर्जी का मतलब होता है फ्लो। तो वो मेरे ख्याल से हमारा दूसरा धर्म है। तो जो पहला धर्म है वो स्पेस है, और स्पेस का मतलब है कि wholeness. When there are things, there are, there is conflict. When there are things, uh, uh, there, there, there is fragmentation. And when there is nothing, then there is wholeness. तो जो हमारे अंदर एक्चुअली बहुत एक डीप क्रेविंग है वो तो होलनेस की है। मतलब हम चाहते हैं कि हम संपूर्ण हो जाएं, हम पूर्ण हो जाएं। तो मुझे लगता है वो वहाँ से आती है। That comes from nothing, that comes from the space. और वो एक, एक, एक फंडामेंटल ट्रुथ हो सकता है।
उसके बाद जो सेकेंड लेयर है, that layer is of cosmic energy, और उसमें हम एक फ्लो फील करते हैं, आ, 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 एक डायनामिज्म फील करते हैं। उसकी भी हमारे अंदर एक डिज़ायर रहती है, एक फ्लो, एक, एक डायनामिज्म, आ, एक रेजोनेंस फील करने की। तो जो सेकेंड एग्जिस्टेंस है वो, वो एनर्जी का है। और, और जो तीसरा एग्जिस्टेंस है वो मैटर का है, पदार्थ का है। एनर्जी कंडेंस हुई फिर, और एनर्जी ने कंडेंस होके मैटर क्रिएट किया। तो मैटर की जो प्रॉपर्टी है, जो मैटर का जो धर्म है, मैटर का धर्म फिजिकलिटी है। तो हम फिजिकलिटी को भी बहुत रियल मानते हैं, हम चीज़ों को देखते हैं, हाँ हाँ यहाँ एक पत्थर है, यहाँ दीवार है, यहाँ एक कैमरा है, या वहाँ एक ट्रेन है। जो हमें फिजिकल दिखती हैं वो हमें ज़्यादा रियल फील होती हैं। तो वो हमारा जो, जो मैटर, जो पदार्थ जो कि एनर्जी कंडेंस करके फॉर्म हुआ है, तो वो, वो उसकी प्रॉपर्टी है, वो उसका धर्म है। मैटर क्रिएट होने के बाद क्रिएट हुई लाइफ, और, और लाइफ का जो धर्म है, लाइफ का धर्म है reproduction and, and self repair, auto repair and reproduction. देखिए, जिंदा और मुर्दा चीज़ों में यही फ़र्क होता है कि, कि मुर्दा चीज़ें जैसे पत्थर हुआ या कुर्सी, कुर्सी हुई या कैमरा हुआ या ट्रेन हुई, ये अपने आप को रिप्रोड्यूस नहीं कर सकती हैं। लेकिन सारी जिंदा चीज़ें वो अपने आप को रिप्रोड्यूस कर सकती हैं। जैसे मच्छर मच्छर पैदा कर सकता है, इंसान इंसान पैदा कर सकता है, पेड़ पेड़ पैदा कर सकता है। तो, तो जो, जो रिप्रोडक्शन है वो जिंदा चीज़ों का एक तरह से मूल धर्म है। और इसी धर्म के साथ जुड़ा हुआ है ऑटो रिपेयर। हर एक जिंदा चीज़ अपने आप को खुद ठीक कर सकती है। आ, देखिए, अगर आपका फ़ोन ख़राब हो जाए या आपकी कार ख़राब हो जाए तो आपको उसे ठीक करना पड़ेगा, कार या फ़ोन खुद अपने आप को ठीक नहीं करेंगे। आ, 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 और लेकिन जिंदा चीज़ें जितनी होती हैं उनमें ऑटो रिपेयर की कैपेसिटी होती है। हालाँकि हम इंसान अपने रिपेयर के लिए बहुत सारी दूसरी चीज़ों पे निर्भर हैं, अस्पताल पे निर्भर हैं, दवाइयों पे निर्भर हैं, सर्जरी पे निर्भर हैं, लेकिन आ, जो बाकी के लाइफ फॉर्म्स हैं, जैसे कि समझ लीजिए जो जंगल में रहते हैं, पेड़ हैं, पशु पक्षी हैं, ये सब कोई अस्पताल नहीं जाता है, कोई दवाई नहीं लेता, ये सब ऑटो रिपेयर से चलते हैं। तो जो जिंदा, जो लाइफ का जो धर्म है वो ऑटो रिपेयर और रिप्रोडक्शन है, मैं ये कहूँगा। और, और हम भी एक सेहतवन भी एक तरह से एक धार्मिक अनुष्ठान में है, और हम इसी अनुष्ठान में है कि कैसे ये जो, जो ऑटो रिपेयर वाली चीज़ है, ये, ये कैसे, कैसे गायब सी जो हो गई है इंसानों के बीच में, ये कैसे फिर से आ जाए।
और इसको समझना मुश्किल नहीं है। देखिए, अगर हमारे शरीर में, अगर हम में इतनी कैपेबिलिटी है कि हम अपने जैसे और क्रिएट कर सकते हैं, बच्चे पैदा करते हैं हम लोग, और या हमें किसी ने पैदा किया है, हमें माँ बाप ने पैदा किया है, और एक ए, एक कपल एक नहीं कई पैदा करता है, ए, ए, एक एक गेहूँ का दाना एक दाना नहीं कई दाने पैदा करता है। तो जब कोई चीज़ बहुत सारा पैदा कर सकती है अपने जैसी, तो इसका मतलब है कि वो ठीक करने की कैपेसिटी तो रखती ही है। तो सेहतवन भी एक धार्मिक अनुष्ठान में है, और सेहतवन का यही अनुष्ठान है कि कैसे ये ये जो ऑटो रिपेयर, सेल्फ रिपेयर है, जो बाकी सब लाइफ फॉर्म्स में है, भरपूर है, इंसानों में गायब सा हो गया है, तो इसको कैसे वापस पकड़ा जाए, इसको कैसे लेके आया जाए। तो जो जो बायोलॉजिकल सिस्टम्स हैं, जो लाइफ फॉर्म्स हैं, उनका बेसिक धर्म है रिप्रोडक्शन और ऑटो रिपेयर। और अगर हम अब इस बायोलॉजी के अंदर जाएँ तो बायोलॉजी में कई तरह के लाइफ फॉर्म्स होते हैं, लेकिन प्राइमरली हम दो लाइफ फॉर्म्स को ले सकते हैं, और वो दो लाइफ फॉर्म्स हैं प्लांट्स और एनिमल। छोटे लाइफ फॉर्म्स भी हैं, बैक्टीरिया, वायरस, वो सब भी लाइफ फॉर्म हैं। आ, लेकिन फ़िलहाल हम चीज़ों को सिंपल रखने के लिए सिर्फ दो लाइफ फॉर्म लेते हैं, आ, पेड़ पौधे या वनस्पति और दूसरा एनिमल्स। तो तो जो जो वनस्पति वाला जो लाइफ फॉर्म क्रिएट हुआ, वो ऐसा क्रिएट हुआ है कि उसको एक ही जगह रखना है। उस जैसे पेड़ है, पौधा है, एक जगह उगता है और फिर ज़िंदगी भर वहीं बैठा रहता है। तो उस लाइफ फॉर्म में मोबिलिटी नहीं है। हालाँकि कुछ पौधे थोड़े बहुत मूव कर सकते हैं, या पौधों की कुछ चीज़ें हैं जैसे पॉलन वगैरह है, वो मूव कर सकते हैं, लेकिन पूरा पौधा मूव नहीं करता है। तो एक जगह पे स्थिर रहना, वहीं बैठे रहना, ये पौधों का, घास फूस का धर्म है। अब हमने उसको बदलने की कोशिश की है, हमने कोशिश की है कि हम पौधों को गमले में लगा दें और फिर गमले को इधर उधर ले जाएं, वो एक अलग मसला है। लेकिन पौधा जो है, वो जो उसका जो मूल धर्म है वो ये है कि वो एक जगह पर रहेगा, वो फिक्स्ड रहेगा। और अगर हम एनिमल लाइफ फॉर्म को देखें तो एनिमल लाइफ फॉर्म का जो धर्म है वो पोर्टेबिलिटी है, क्योंकि एनिमल सभी मूव करते हैं। आप मच्छर को देखिए, मक्खी को देखिए, कैंची को देखिए, टाइगर को देखिए, चीते को देखिए, चिड़ियों को देखिए और इंसानों को देखिए, हम सभी का जो एक मेन जो जो फंडामेंटल धर्म है वो मोबिलिटी है, कि हमको कंटिन्यूअसली मूव करना है। और, और क्योंकि पौधों को एक ही जगह रह के फोटोसिंथेसिस से अपना फूड सिंथेसाइज करना है और एनिमल्स को यहाँ मूव करना है। तो ये एक बहुत बड़ा फ़र्क है इन दो लाइफ फॉर्म्स के धर्म में। पौधों का धर्म है एक जगह बैठे रहना और और एनिमल्स का धर्म है एनिमल्स का धर्म है मूव करना।
अब यहाँ मैं एक चीज़ पे आपको ध्यान दिलाना चाहूँगा और वो चीज़ ये है कि हम इंसानों ने अपना ये धर्म भुला दिया है। हम इंसान बैठ गए हैं, जैसे मैं बैठा हूँ अभी कैमरे के सामने, या फिर हम बैठे होते हैं दफ्तर में, या फिर हम बैठे हैं ध्यान में, और या फिर हम बैठे हैं स्कूल में, और या फिर हम बैठे हैं आ, किसी भी जगह। अगर हमें कहीं जाना भी है, इवन हम यात्रा भी कर रहे हैं तो वो भी बैठ के करते हैं, कार में बैठ जाते हैं, एरोप्लेन में बैठ जाते हैं, ट्रेन में बैठ जाते हैं। तो हमें लगता है कि यहाँ पे जो जो हम हम इंसान हैं, जबकि हमारा एनिमल होना हमारा मूल धर्म है, पोर्टेबिलिटी मूव करना हमारा मूल धर्म है, वहाँ हम घास फूस हो रहे हैं, हम पौधों की तरफ जा रहे हैं। तो मुझे लगता है कि हमारा इस अपना जो जो एनिमल का जो फंडामेंटल धर्म है कि उन्हें मूव करना है कंटिन्यूअसली, बैठना है, लेटना भी है, सोना भी है, लेकिन ज़रूरत के लिए। ऐसा नहीं कि पूरे दिन, अभी हम देखें तो हम मूव बहुत कम कर रहे हैं, अंदर घुसे रहते हैं, बैठे रहते हैं। तो जो एनिमल लाइफ फॉर्म है उसकी हेल्थ एक्चुअली इसी पे डिपेंड करती है कि उसमें ऑप्टिमम मोबिलिटी हो, उसमें ऑप्टिमम पोर्टेबिलिटी हो। हम खुद अपना सिस्टम लेके, मतलब हमें टांगे मिली हैं कि हम उन टांगों पर यहाँ वहाँ जाएं। आ, कार का इस्तेमाल करना, साइकिल का इस्तेमाल करना बुरा नहीं है, हम अपनी स्पीड और डेस्टिनेशन को बढ़ाने के लिए कर सकते हैं, लेकिन हम अपनी टांगों को भूल ही जाएं। हम ये सोचें कि हमें जहाँ जाना है कार में ही जाना है, हमें जहाँ जाना है हमें साइकिल में ही जाना है, हमें जहाँ जाना है वो वो किसी वाहन से ही जाना है, तो ये तो गड़बड़ चीज़ होगी। तो ये बहुत हो गया है इंसानों में और हम अपने इस धर्म से भटक गए। आ, तो अब अब जैसे कि प्लांट का जो जो धर्म है वो एक जगह बैठे रहना है और एनिमल का धर्म है मूव करना। और फिर एनिमल में भी हम चाहें तो इंसान को थोड़ा सुपीरियर मान सकते हैं, अपने आप को अच्छा कहना, अपने देश को अच्छा कहना, ये एक परंपरा सी है, ये एक ट्रेडिशन की है और सारे देश के लोग अपने देश को अच्छा कहते हैं, अपने अपने देश को अच्छा कहते हैं, तो हम कह सकते हैं। हालांकि ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि हम हम ये समझें कि इंसान ही बेहतर है और बाकी लाइफ फॉर्म्स बेहतर नहीं है, पर मुझे लगता है कि इंसान में एक और चेंज ये आया है कि हमारा माइंड हमारी बॉडी से निकल गया है। इंसानों के अलावा सबकी बॉडी और माइंड में बड़ा तालमेल होता है और मेरे ख्याल से मैं ऐसा महसूस करता हूँ कि इंसानों के अलावा जितने लाइफ फॉर्म हैं और ख़ास तौर से वो जो वाइल्ड में रह रहे हैं, वो नहीं जो हमने डोमेस्टिकेट किए हैं, वो सभी ट्रांस में रहते हैं, वो एक तरह से समाधि की अवस्था में रहते हैं, क्योंकि सम स्थिति में है उनका मन, उनका शरीर और और वातावरण, nature जिसके साथ है उसमें सम है वो। हमारा क्या हुआ है कि हमारा शरीर जो है वो पीछे रह गया, मन आगे निकल गया, तो वो जो सामान्य जो समन्वय होना चाहिए वो समन्वय थोड़ा गड़बड़ा गया। हालांकि उससे फ़ायदा भी बहुत हुआ है। फ़ायदा ये हुआ है कि हमने वैज्ञानिक इन्वेंशन बहुत किए हैं, हमने इंटरनेट खोज लिया है, ट्रेनें बहुत सारी, और बाकी लाइफ फॉर्म्स वो नहीं कर पाई हैं। लेकिन इसके, इसकी एक कीमत भी आई है और वो कीमत ये आई है कि हमारे साइकोलॉजिकल इश्यूज बहुत हो गए हैं। तो मन ने फ़ायदा भी किया है और मन का एक नुकसान भी है कि इंसान काफ़ी दुखी है, काफ़ी काफ़ी प्रॉब्लम में है। और फिर आप अगर हम इंसान से आगे की बात करें तो फिर फिर आपका, आप कहीं हिंदू हैं या कहीं मुसलमान हैं या कहीं कहीं इंडियन हैं या कहीं क्रिश्चियन हैं तो या फिर कहीं अमेरिकन हैं, तो वो एक अलग टाइप का एक एक धर्म है आपका। और या फिर कहीं कहिए कि आप आप किसी राजधर्म में हैं या आप पुत्र धर्म में हैं या आप किसी के हस्बैंड हैं या आप किसी की वाइफ हैं, अब वगैरह वगैरह कई रोल हैं हमारे। तो उस तरह के भी धर्म है, उनका भी एक फाउंडेशन है और उस फाउंडेशन को निभाने की ज़रूरत है, आ, समझने की ज़रूरत है। लेकिन हम अपने मूल धर्म से जितना दूर जाएंगे उतनी तकलीफ हमें होने वाली है, उतनी मुश्किल हमें होने वाली है। तो जो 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 बहुत गहराई के धर्म हैं उनको नहीं छोड़ा जाना चाहिए। जो सतही धर्म हैं उनको आप छोड़ सकते हैं, सतही धर्म उतने इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन जो आपका मूल धर्म है उसको अगर आप आप छोड़ेंगे, उसको उससे दूर जाएंगे तो तकलीफ बहुत बढ़ने वाली है। तो तो मैं ये समझ पाया हूँ अभी तक कि जो हमारा आ, आ, इंसान होने का धर्म है, उस धर्म में हमें रहना चाहिए। और इंसान से भी ज़्यादा जो मूल है हमारा, वो मूल है एनिमल होने का। हम एक तरह के जंतु हैं, तो जो हमारा जंतु होने का धर्म है, और जंतु होने का धर्म मोबिलिटी है, तो हमें मूव करना चाहिए। हमारा शरीर उसके लिए डिज़ाइन हुआ है कि हम एक जगह बैठे ना रहें, और हम जितना मजबूत, जितना मूव करेंगे हम उतना फिट रहेंगे, उतना मजबूत रहेंगे। और जंतु जंतु होने से भी पहले का जो धर्म है हमारा, वो धर्म है लिविंग बीइंग होने का, बायोलॉजिकल होने का, लाइफ फॉर्म होने का। और लाइफ फॉर्म होने का धर्म रिप्रोडक्शन और ऑटो-रिपेयर है। तो हमें ऑटो-रिपेयर अपना ठीक रखना चाहिए, वो जहाँ यहाँ गड़बड़ा गया है उसको वापस लाना चाहिए। ज़िंदगी के लिए ऑटो-रिपेयर बहुत ज़रूरी है। जैसे हेल्थ के लिए आ, मैं कहूँ मोबिलिटी बहुत ज़रूरी है, हमारे एनिमल इंस्टिंक्ट के लिए, एनिमल बीइंग के लिए, एनिमल हेल्थ के लिए हमारा मोबिलिटी ज़रूरी है। ऐसे ही हमारा ओवरऑल लाइफ होने के लिए, ओवरऑल ज़िंदा होने के लिए हमें ऑटो-रिपेयर होना ज़रूरी है। और सेहतवन में हम ऑटो-रिपेयर पे बहुत काम कर रहे हैं, इसमें तरह तरह की बातें हम करते रहते हैं। और अगर हम लाइफ फॉर्म से भी गहरे धर्म में जाएँ तो वो एक पदार्थ का धर्म है, वो एक मैटर का धर्म है और वो एक फिजिकलिटी का धर्म है। तो उसको मुझे, उसको हमें समझना चाहिए। और उससे भी गहरे धर्म में जब हम जाते हैं या जब हम अल्टीमेट धर्म में जाते हैं तो वो अल्टीमेट धर्म नथिंगनेस का है, वो अल्टीमेट धर्म स्पेस का है, वो अल्टीमेट धर्म होलनेस का है। और हमें लगता है कि वो क्रेविंग जो है वो सभी के अंदर बहुत रहती है। इवन हम अगर अपना हिंदू धर्म और, और मुस्लिम या क्रिश्चियनिटी को भी देखें तो ये भी कहीं ना कहीं हमें नथिंगनेस की तरफ ले जाने की कोशिश कर रहे हैं, होल बनाने की कोशिश कर रहे हैं। हिंदुइज्म में तो नेति नेति करके एक फॉर्मूला है, nothing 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 and then you go to it. लेकिन हम लोग आजकल थिंग्स में बहुत उठा उ, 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 एक तरह से उलझ गए हैं। हमें ये चीज़ भी चाहिए, हमें वो चीज़ भी चाहिए, तो हम थिंग्स इकट्ठी कर रहे हैं। तो हम थिंग्स में जितना उलझेंगे हम नथिंगनेस से उतना दूर हो जाएँगे। हम इंडिविजुअल में, हम सेल्फ में जितना उलझेंगे, हम अपने आप में जितना उलझेंगे, हम अपने परिवार में जितना उलझेंगे, हम अपने देश में जितना उलझेंगे, उतना हम होलनेस से दूर हो जाएँगे। तो हमें अगर होलनेस की तरफ जाना है, अगर हमें संपूर्णता की तरफ जाना है और उसकी तरफ जाए बगैर हमारे कॉन्फ्लिक्ट और फ्रेगमेंटेशन रिजॉल्व नहीं हो सकते हैं, उसके तरफ जाए बगैर शांति नहीं आ सकती है, तो वो अगर हमें समझना है तो, तो हमें नथिंगनेस की तरफ ही जाना पड़ेगा, स्पेस की तरफ ही जाना पड़ेगा, होलनेस की तरफ ही जाना पड़ेगा। जितना डिवीजन्स अवॉइड हों हमें उनकी तरफ जाना पड़ेगा। फ़िलहाल प्रैक्टिकली मैं ये कहूँगा कि हम अपना जो एनिमल धर्म है उसको जगाएँ और पोर्टेबिलिटी में और, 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 और मोबिलिटी में आएँ, उठें, चलें फिरें, बाहर निकलें। उसके, उसकी वजह से वो हम नहीं करने से हमें इंसानों में बहुत तकलीफ़ हो रही है, बहुत हमारी हेल्थ गड़बड़ हो रही है। हम अपना ऑटो रिपेयर भी जगाएं और अगर हो सके तो हम नथिंगनेस की तरफ जाएं, हम मिनिमलिज्म की तरफ जाएं, हम चीज़ों को कम से कम करें, तो फिर हम अपने जो, जो, जो ज़्यादा गहरे धर्म हैं उनको संभाल पा रहे होंगे। सतही धर्म को आप संभालें न संभालें चल जाएगा, लेकिन जो बहुत गहरा धर्म है उसको संभालना ज़रूरी है।